दोस्तों आज हम बात करेंगे 30 बाई 30 फीट के हाउस प्लान की। काफी डिमांड थी इसकी, आप काफी सारे स्टूडेंट्स थे जो मुझसे पूछ रहे थे 30 बाई 30 के लिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो हमारे ये है 30 बाई 30 का एक हाउस प्लान। आप अगर आप ऑटोकैड की प्लानिंग देखोगे यहाँ पे, तो यहाँ से हमारी एंट्री है। अगर आप यहाँ पे देखते हैं 6 फीट की हमने एंट्री रखी है, जो अंदर है वो 6 फीट 8 इंचेस के अराउंड है। जैसे एंट्री करेंगे तो यहाँ पे आप बाइक खड़ी कर सकते हैं, गाड़ी खड़ी पार्किंग के लिए हमने नहीं बनाया है, बाइक पार्किंग के लिए है। यहाँ से स्टेयर है, यहाँ से ऊपर गई है, तो इसके यहाँ पे आप पार्किंग कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं 3D में, तो यहाँ पे आप बाइक पार्क कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारी मेन एंट्री होती है वो ड्राइंग रूम के थ्रू होती है। यहाँ पे हमने डोर लगाया है जो आपका यहाँ पे इसके नीचे आएगा। इस डोर को आप यहाँ पे भी लगा सकते हैं, सामने की तरफ भी लगा सकते हैं, बट जब बाइक यहाँ पे खड़ी होती है थोड़ी ब्लॉकेज होती है, तो उस वजह से हमने इस साइड गेट किया है। यहाँ पे आपने विंडो लगाया, आप इसको चेंज भी कर सकते हो। जो हमारा ड्राइंग रूम है वो 11 फीट बाई 11 फीट का ड्राइंग रूम है। तो यहीं से हमारी एंट्री डाइनिंग रूम के अंदर जाती है। जो हमारा डाइनिंग रूम है वो 8 फीट 1 इंचेस बाई 9 फीट 2 इंचेस का है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये आपका डाइनिंग रूम यहाँ पे आ जाता है। सामने ओपन किचन है जो 7 फीट 8 इंचेस बाई 8 फीट 1 इंचेस की है, ये आप देख सकते हैं। फिर इधर आपका एक बेडरूम है, जो फर्स्ट बेडरूम है, जो 11 फीट बाई 12 फीट का है, जिसमें हमने कपबोर्ड्स भी लगाए हैं यहाँ पे। और जो ये टॉयलेट और बाथरूम यहाँ पे बनाया है वो कॉमन रहेगा ड्राइंग रूम, बेडरूम और डाइनिंग एरिया वगैरह के लिए। एक बेडरूम हमने यहाँ पे बनाया 11 फीट 13 इंचेस का, इसमें हमने यहाँ पे विंडो का प्रोविजन किया है। यहाँ पे हमने पीछे की तरफ रियर ओपन रखा है जो 4 फीट 9 इंचेस बाई 17 फीट 2 इंचेस का है, जो ओपन टू स्काई है। यहाँ पे विंडो लगाया है, काफी वेंटिलेशन काफी मिलेगी। इस रूम में वेंटिलेशन आ रही है, इस रूम में हमने विंडो के थ्रू यहाँ पे वेंटिलेशन किया है, यहाँ पे हमने वेंट लगाया है यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं काफी अच्छा प्लान है। अगर आप इसका 3D देखते हैं तो यहाँ से एंट्री, फिर आपका यहाँ पे ड्राइंग रूम, यहाँ पे डाइनिंग, किचन, यहाँ पे एक बेडरूम, ये वाला बेडरूम, यहाँ पे दो वॉशरूम, एक अटैच वॉशरूम यहाँ के लिए और एक हमने दिया कॉमन वॉशरूम, और यहाँ पे ओपन टू स्काई ओपन रहेगा। तो ये कुछ आइडिया है 30 बाई 30 के। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज कमेंट करना मत भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.